हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे channel Agriculture point में। और आज हम लेकर आए हैं bsc agriculture 5th semester का जो आज एग्ज़ाम हुआ है Rainfed And Dryland Agriculture का, उसका फुल solution paper लेकर आया हूँ। ये दोस्तों आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आइए चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। शुष्क एवं अर्धशुष्क क्षेत्रों में भारत में शुष्क खेती की सामान्य पद्धति अपनाई गई, तो कहाँ अपनाई गई? अल्टरनेट क्रॉपिंग अपनाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क कृषि क्षेत्रों में औसत वार्षिक वर्षा होती है, तो कितनी औसत वार्षिक वर्षा होती है? तो इसमें 750 से 1150 मिमी होती है, मिलीमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 3 नंबर, फसल उत्पादन तथा खेत में प्रयोग किए गए कुल पानी की मात्रा के अनुपात को कहते हैं, क्या कहते हैं? सिंचाई दक्षता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें मृदा के अंदर पानी के प्रवेश को क्या कहते हैं? तो अंतःसस्यन कहते हैं, अंतःस्यंदन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा, इक्रीसेट स्थापित हुआ था, इक्रीसेट कब स्थापित हुआ था? 1972 में। दोस्तों ये जब मैंने पाँचवें सेमेस्टर का वीडियो डाला है तो उसमें इक्रीसेट दिखाया था, ये मेरे वीडियो का है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलसमेट तकनीक का प्रयोग किया गया था, तो कहाँ प्रयोग किया गया था? बरानी क्षेत्रों में, बरानी क्षेत्रों में प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन सीटू जल संग्रहण कहलाता है, इन सीटू जल संग्रहण क्या कहलाता है? अपवाह पुनर्चक्रण कहलाता है, ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंटूर मेड़बंदी में उपयुक्त ढाल होता है, तो कितना उपयुक्त ढाल होता है? 6% होता है, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 9 नंबर, शून्य जुताई पद्धति में भूमि की ऊपरी परत होती है, तो भूमि की ऊपरी परत कौन सी होती है? इसमें अधिक स्थूल घनत्व वाली होती है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 10 नंबर, ईटी दर को निर्धारित करने वाला सबसे मुख्य कारक है, तो कौन है? जलवायु की दशा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षरण नियंत्रण की यांत्रिक विधि कौन सी है? तो क्षरण नियंत्रण की यांत्रिक विधि जो है उपयुक्त सभी हैं, कंटूर मेड़बंदी है, सब सॉइलिंग भी है, बेसिन स्टिलिंग भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 12 number, central research institute for dry land agriculture स्थित है, तो ये कहाँ है? हैदराबाद में स्थित है, ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पट्टीदार खेती का कौन सा रूप है? तो ये ऑल ऑफ अबव होगा, सभी होगा। इसमें कंटूर पट्टी खेती भी होगी, बफर पट्टी खेती भी होगी, वायु पट्टीदार दोनों सभी होंगे, डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 14 नंबर, मिट्टी की पपड़ी से कम होता है, तो क्या कम होता है? अंतः संयंदन कम होता है, अंतः संयंदन कम होता है, सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें डब्ल्यू यू ई अधिक होती है? तो किसमें होती है? रागी में अधिक होती है, ऑप्शन नंबर डी होगा, फिंगर मिलेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूनतम भूपरिष्करण की अवधारणा की शुरुआत की थी, तो किसने की थी?
की थी? यूएसए से हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक या सामान्य क्षरण कहलाता है तो क्या कहलाता है? प्राकृतिक या सामान्य क्षरण भूगर्भीय क्षरण कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत अठारह नंबर, अपवाह अपवाह जल को जलाशय में इकट्ठा करने की जल संग्रहण तकनीक है तो कौन सी है? ये ऑप्शन नंबर इसमें डी सही होगा। अपवाह जल को इकट्ठा करना, कैचमेंट जल संग्रहण, अपवाह पुनर्च पुनर्चक्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, एकल फसल की अपेक्षा सस्यन की जल उपयोग दक्षता होती है तो किस कितनी होती है? अधिक होती है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, भारत में मिश्रित फसल प्रणाली मुख्यतः क्षेत्रों में अपनाई जाती है, कहाँ अपनाई जाती है? ड्राई लैंड में अपनाई जाती है, शुष्क क्षेत्रों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्सर्जन मापने के लिए मुख्यतः मुख्यतया किस एवापो एवापोरीमीटर का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें सननेर सनकेन स्किन एवापोरीमीटर का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गली सस्यन का अर्थ है, गली सस्यन का अर्थ है पेड़ की खेती बढ़ने वाली प्रजातियों के बीज खाली पड़ी भूमि में सस्यन फसलें, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, भारत में सर्वप्रथम ड्राई लैंड रिसर्च स्टेशन की स्थापना 1923 में हुई थी, कहाँ हुई थी? मंजीरी में हुई थी, मंजीरी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें मंजीरी ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चौबीस नंबर है, हवा की गति को मापने में किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें एनीमोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल जलसमेंट है तो जलसमेंट क्या है? इसमें जियो हाइड्रोलॉजिकल यूनिट है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसल बुआई वाले क्षेत्रों में लाइसीमीटर से किसकी मात्रा मापते हैं? तो इसमें वास्तविक ईटी की मात्रा मापते हैं, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर, संचयी पैन वाष्पीकरण के द्वारा जीरो पॉइंट पाँच अनुपात एवं पाँच सेंटीमीटर गहराई में सिंचाई आवश्यक होती है तो कितनी होती है? दस सेंटीमीटर आवश्यक होती है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ आई आर बी पद्धति में गेहूं की बुआई की जाती है तो कब बुआई की जाती है? रेड रेज्ड रेज्ड बेड पर की की जाती है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, गली फसल के रूप में जाना जाता है तो किसे गली फसल के रूप में जाना जाता है? हेज रो अंतःसस्यन को जाना जाता है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदग्र पलवार एक है तो उदग्र पलवार क्या है? वास्तविक पलवार है, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवा चलने की दिशा कहलाती है तो क्या कहलाती है हवा चलने की? विंडवर्ड कहलाती है, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक बत्तीस नंबर, मुख्यतः फसल पद्धति संभव प्रभावित होती है तो एग्रो क्लाइमेटिक कंडीशन में होती है, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तैंतीस नंबर, सामान्यतः जलवायु की अपेक्षा अगर शुष्क जलवायु की अवस्था लंबे समय तक रहती है तो उत्पन्न होता है सूखा उत्पन्न होता है, क्या उत्पन्न होता है? सूखा उत्पन्न होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंतीस नंबर, सूखा क्या है? सूखा जो है क्या है सूखा? किसी निश्चित किसी विशेष क्षेत्र में सामान्य से कम वर्षा की अवधि सूखा कहलाती है। ऑप्शन नंबर बी डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पैंतीस नंबर, सूखे के लिए बेहतर प्रक्रिया है तो क्या है? विकास रेड है, विकास एड है। ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूखे की प्राथमिक आपदा कौन सी है? तो जल की कमी है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूखे की स्थिति में खेती करने से उत्पन्न होता है तो क्या उत्पन्न होता है? स्थायी मृदा क्षरण उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूखे का प्राकृतिक कारण क्या है? तो वर्षा की विफलता है। ऑप्शन ए सही होगा, विफलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतालीस नंबर, ठूठ पलवार का संबंध है तो ठूठ पलवार का संबंध किससे है? ये मृदा एवं जल की हानि में कमी से होता है। ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चालीस नंबर, पौधों की ऊपरी सतह में किसी भी प्रकार का पदार्थ प्रयोग करने से जल हानि कम होती है, क्या कहलाता है? तो ये क्या कहलाता है? वाष्पन प्रतिरोधी कहलाता है। ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टोमेटा बंद करने वाला पुष्पन प्रतिरोधी पदार्थ है तो इसमें कौन सा है? इसमें जो है ऑप्शन सी सही होगा, एब्सिसिक एसिड एबीए जिसको कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बयालीस number, national bureau of soil survey and land use planning स्थित है तो ये कहाँ पर है? नागपुर में स्थित है। ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जब 1150 मिलीमीटर से अधिक वर्षा होती है तो क्या कहलाता है? ये बरानी खेती कहलाता है। ये भी दोस्तों मैंने अपने नोट्स में क्वेश्चन डाला हुआ था। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है शुष्क क्षेत्र खेती में फसल अवधि होती है तो कितनी होती है? इसमें जो होती है लोअर देन 200 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है जल संग्रहण शब्द किसने दिया था? तो मायर्स ने दिया था। ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छियालीस नंबर, फिल्म बनाने वाले वाष्पन प्रतिरोधी पदार्थ का संबंध है मोबी लीफ से होता है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है परिशुद्ध खेती को कहते हैं तो परिशुद्ध खेती को क्या कहते हैं? स्पेसिफिक फार्मिंग कहते हैं। ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है परिशुद्ध खेती की अधिक महत्व वाली तकनीक कौन सी है? तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ए एंड बी दोनों, जीपीएस और सैटेलाइट नेविगेशन दोनों होगा। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है परिशुद्ध खेती है तो परिशुद्ध खेती कौन सी है? इसमें दोस्तों आंसर अभी मिल नहीं पाया है, आंसर आपके पास यदि मिल जाए तो कमेंट बॉक्स में अवश्य ही बताएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचास नंबर, परिशुद्ध कृषि प्रसिद्ध है तो परिशुद्ध कृषि किससे प्रसिद्ध है? ए एंड बी दोनों से है, विकासशील देशों से, विकसित देशों से, एंड बी दो, दोनों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है खाद के प्रबंधन में सुधार और अन्य इनपुट का हिस्सा है तो इसमें क्या होगा? उपयुक्त सभी होगा। इसमें इसमें उपयुक्त सभी डी वाला आंसर होगा। आर्थिक भी होगा, फसल विज्ञान भी होगा और पर्यावरणीय सुरक्षा भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बावन नंबर, वर्गीकरण की स्पेक्ट्रल विभिन्नताओं का प्रयोग करती है तो कौन कौन करता है? विजुअल इमेज, इमेज की व्याख्या, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरपन नंबर, खेती करने के तरीके का सबसे करीबी है तो क्या है? इसमें जो है फस, इसमें क्रॉप नीड्स होगा, ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा, क्रॉप नीड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौवन नंबर, मृदा का नक्शा सूचना देता है, क्या सूचना देता है? इसमें जो है ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ऑल ऑफ अबव। मृदा के पीएच के बारे में, मृदा पदार्थ के बारे में, मृदा का आकार के बारे में, सभी के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचपन अनुकूल, फसल अनुकूल है, फसल अनुकूल होती है तो इसमें भी ऑल ऑफ अबव होगा, संरचनात्मक, दैहिक और व्यवहार अनुकूल के। नेक्स्ट क्वेश्चन है छप्पन नंबर, पौधे में पानी की कमी का सीधा प्रभाव होता है, इसमें ऑप्शन नंबर सी सही होगा, शरीर क्रियात्मक और रूपां-, रूपांतरण सभी का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा एमिनो एसिड नमी दबाव का अच्छा संकेतक है, तो कौन है इसमें? इसमें जो है प्रोलिन होगा, प्रोलीन होगा, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठावन नंबर, फसलों की फसल प्रतिक्रिया और मुख्य पर्यावरणीय कारक के बीच संबंध को क्या कहते हैं, तो इसमें क्या कहते हैं? तो इसको कहेंगे ऑप्शन नंबर इसमें सी सही होगा, फसल अनुकूलन कहेगा। यार, यार आपने यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए और दोस्तों के पास भेजना ना भूलिएगा, क्योंकि अभी थोड़ी ही देर में इसका नोट्स आने वाला है अगले पेपर का, तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले जिससे आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनसठ नंबर, परिशुद्ध खेती को इस रूप में भी जानते हैं, किसके रूप में जानते हैं? विशिष्ट प्रबंधन स्थल के रूप में जानते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राकृतिक कृषि का उत्तम उदाहरण है, कौन उदाहरण है सब प्राकृतिक कृषि का? टिकाऊ खेती है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ये दोस्तों आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। Thanks for watching.